नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण के अनुसार गाय को रोज ये फल खिलाने से मनुष्य के जीवन से दुख, दारिद्र्य और निराशा समाप्त हो जाती है और व्यक्ति पर माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो जाती है। दोस्तों, भगवान कृष्ण कहते हैं कि गाय इस समस्त संसार की माता स्वरूप है। गाय में ही सभी देवी देवताओं का निवास है। अतः गौ की सेवा करने से समस्त संसार की सेवा का पुण्य मिलता है। अगर कोई मनुष्य गौ की सेवा करता है तो उसके सभी जन्मों के पाप कर्म नष्ट हो जाते हैं और उसे अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। गाय की सेवा करने वाला मनुष्य मृत्यु के पश्चात गौलोक में जाकर भगवान श्री कृष्ण के साथ निवास करता है। दोस्तों, गाय हिंदू धर्म का सबसे पवित्र पशु है। वैसे तो सभी पशु पूजनीय है। हिंदू धर्म में सभी जीव जंतुओं को पूजा जाता है। संसार का सबसे महान धर्म सनातन हिंदू धर्म सभी पशु प्राणियों पर दया और करुणा का भाव सिखाता है। हमारे पुराणों के अनुसार गाय माँ कामधेनु का रूप है। कामधेनु माता सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाली है। इनकी पूजा करने से समस्त देवी देवताओं की पूजा का पुण्य मिलता है। इसलिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं गौ माता की कृपा पाने के लिए मनुष्य को उन्हें कौन सा फल रोज खिलाना चाहिए जो माँ कामधेनु को अत्यंत प्रिय है। दोस्तों, आपको बता दें कि गौ माता के सींगों के अग्रभाग में साक्षात जनार्दन विष्णु स्वरूप भगवान वेदव्यास रमन करते हैं। इसलिए जब भी आपके द्वार पर कोई गौ आए अथवा अगर आपके घर में गाय हो तो उसके माथे पर सर लगाकर उन्हें नमन करना चाहिए। गौ माता के सींगों की जड़ में देवी पार्वती और सींगों के मध्य भागों में भगवान सदाशिव विराजमान रहते हैं। इसलिए गौ माता के सींगों के जड़ में कुमकुम लगाकर माँ पार्वती की आराधना करनी चाहिए और सींगों के मध्य में ईबित लगाकर महादेव की पूजा करनी चाहिए। गौ माता के मस्तक में ब्रह्मदेव, कंधे में बृहस्पति, ललाट में वृषभारूढ़ भगवान शंकर, कानों में अश्विनी कुमार, नेत्रों में सूर्य और चंद्रमा रहते हैं। इस प्रकार से गाय की सेवा करने से आपको सभी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। गौ माता के दांतों में समस्त ऋषिगण, जीभ में माँ सरस्वती तथा वक्षस्थल में एवं पिंडलियों में सारे देवता निवास करते हैं। गौ माता के खुरों के मध्य भाग में गंधर्व, अग्र भाग में शेषनाग तथा पिछले भाग में मुख्य अप्सराओं का स्थान है। गौ माता के पीछे के भाग में पितृगणों का तथा भ्रुकुटी मूल में तीनों गुणों का निवास बताया गया है। गाय के रोम कूपों में ऋषिगण तथा चमड़ी में प्रजापति निवास करते हैं। गौ के उसके थुए में नक्षत्रों सहित श्रुतिलोक, पीठ में यमराज, अपार देह में संपूर्ण तीर्थ एवं गोमूत्र में साक्षात गंगा जी विराजती है। इस प्रकार से गाय के शरीर में समस्त देवी देवताओं का निवास है। गाय को पानी से नहलाकर उन्हें रोटी खिलानी चाहिए। पुराणों के अनुसार गाय को प्रतिदिन केला खिलाने से बड़ा ही पुण्य मिलता है। केला भगवान विष्णु का अति प्रिय फल है। इसे गौ माता को खिलाने से व्यक्ति के जीवन से दुख, दारिद्र्य, क्लेश दूर होते हैं। इसलिए द्वार पर आई गाय को रोज केला अवश्य खिलाए। आपकी सभी परेशानियां समाप्त हो जाएंगी और धन की वृद्धि होगी। इसलिए अगर आपके भी द्वार पर कोई गाय आती है तो उसे मारकर बिल्कुल भी ना भगाए। द्वार पर आई गौमाता की पूजा करे, उन्हें रोटी अवश्य खिलाए और अगर हो सके तो रोज केला भी अवश्य खिलाए। ऐसा करने से माता कामधेनु की कृपा मनुष्य को प्राप्त होती है और मनुष्य जीवन में कभी भी आर्थिक और मानसिक परेशानी का सामना नहीं करता। तो दोस्तों, ये थी वो महत्वपूर्ण बातें जो गौ माता के बारे में आपको जाननी आवश्यक थी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय गौ माता और जय श्री कृष्ण अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।